Good morning students, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में प्राचीन काल में भारत एवं मध्य एशिया के बीच जो संबंध थे उनका अध्ययन करेंगे। तो देखिएगा, भारत के प्राचीन काल से ही व्यापारिक संबंध रहे हैं, ठीक है। तो कई चीज़ें ऐसी हैं जो हमें भारत, भारत का विदेशों के साथ संबंध के बारे में जानकारी प्रदान करती हैं, ठीक है। तो देखिएगा, यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें तथा वीडियोज़ को लाइक और शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स तक भी जो भारत से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी है, इतिहास से संबंधित जो महत्वपूर्ण जानकारी है वो पहुंच सके और एग्जाम की तैयारी में हेल्प मिल सके, ठीक है। और बेल आइकन को दबाइएगा ताकि नए नोटिफिकेशन मिले और आप नए नए वीडियोज़ देख सकें, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं, प्राचीन काल में भारत एवं मध्य एशिया के बीच संबंध कैसे थे। चीन, भारत तथा ईरान के बीच स्थित प्रदेश को मध्य एशिया अथवा चीनी तुर्किस्तान कहा जाता है, ठीक है। अब जो ये चीन का प्रदेश है यह है पहले काशगर से लेकर चीन की सीमा तक फैला हुआ था मध्य एशिया का प्रदेश, ठीक है। इसके अंतर्गत काशगर, यारकंद, खोतान, शानशान, तुर्फान, कूची, करसहर आदि राज्यों की गणना की जाती है, ठीक है। अब जो मध्य एशिया ना, इसके अंतर्गत देखिएगा कौन कौन से क्षेत्र थे। काशगर जिसको शैलदेश भी कहा गया है, यारकंद जिसको कोक्कुक भी कहा गया है, खोतान जिसको खोतुम्न भी कहा गया है, शानदा शानशान और तुर्फान जिसको भरुक भी कहा गया है, कुची अर्थात कूचा, करसहर अर्थात अग्निदेश। ये जो राज्य इनकी गणना मध्य एशिया अर्थात चीनी तुर्किस्तान में की जाती थी, ठीक है। चतुर्थ सदी ईस्वी तक यह संपूर्ण क्षेत्र एक प्रकार से बृहत्तर भारत के रूप में परिणत हो गया था और बृहत्तर भारत के बारे में भी हम एक वीडियो बना चुके हैं। मध्य एशिया के उत्तर में कुची तथा दक्षिण में खोतान भारतीय संस्कृति के प्रमुख केंद्र थे, जहां से इसका व्यापक प्रचार प्रसार हुआ। मध्य एशिया के दक्षिणी राज्यों तथा भारत के उत्तरी पश्चिमी भाग के बीच व्यापारिक संपर्क होने के कारण वहां भारतीय उपनिवेशों की स्थापना हुई। शीघ्र ही व्यापार का स्थान धर्म प्रचार ने ग्रहण कर लिया। मौर्य शासक अशोक के धर्म प्रचार ने भारतीय संस्कृति को मध्य एशिया में फैला दिया। उत्तरी पश्चिमी सीमा से हिन्दूकुश पार कर अनेक भारतीय बौद्ध प्रचारक मध्य एशिया में जा पहुंचे। गुप्तकाल के प्रारंभ तक बौद्ध धर्म मध्य एशिया के सभी भागों में पूरी तरह प्रतिष्ठित हो गया था। बौद्ध धर्म के माध्यम से भारतीय लिपि तथा भाषा का मध्य एशिया में प्रवेश हुआ।
ब्राह्मी लिपि को वहाँ के राज्यों ने अपनाया तथा कुलीन वर्ग के लोगों ने संस्कृत भाषा को ग्रहण किया। विभिन्न स्थानों से संस्कृत में लिखी हुई बौद्ध रचनाओं की प्रतिलिपियां भी प्राप्त होती हैं। फाह्यान हमें बताता है कि वहाँ के निवासी भारतीय भाषा का अध्ययन करते थे। मध्य एशिया से प्राप्त भारतीय ग्रंथों में धम्मपद, उदान वर्ग, सारिपुत्र प्रकरण आदि विशेष रूप से उल्लेखनीय हैं। धर्म के साथ ही साथ भारतीय चिकित्सा एवं कला का भी मध्य एशिया में प्रचार प्रसार हुआ। भारतीय कला की गंधार शैली का प्रभाव यहाँ की मूर्तियों, स्तूपों आदि पर स्पष्टतः परिलक्षित होते हैं। विभिन्न स्थानों से भारतीय चिकित्सा संबंधी कई ग्रंथ भी प्राप्त किए गए हैं। मध्य एशिया के दक्षिणी क्षेत्र में स्थित खोतान का राज्य भारतीय संस्कृति का सर्वप्रमुख केंद्र था। बौद्ध परंपरा के अनुसार अशोक के पुत्र कुणाल ने यहाँ जाकर हिंदू राज्य की स्थापना की थी। तिब्बती साहित्य में भारतीय शासकों की एक लंबी सूची मिलती है। कुणाल को कुस्तन भी कहा गया है। उसका पुत्र एयुल तथा पुत्र विजित संभव हुआ। इसके पश्चात खोतान के सभी राजाओं के नामों का प्रारंभ विजित से ही मिलता है, विजित स्तंभ से ही मिलता है। विजित संभव के शासनकाल के पांचवें वर्ष अर्थात द्वितीय शताब्दी ईस्वी के प्रारंभ में वैरोचन नामक आचार्य ने खोतान में बौद्ध धर्म का प्रचार किया। इसके बाद सभी राजाओं ने इस धर्म के प्रचार में योगदान दिया। ईसा की चौथी शताब्दी तक खोतान में महायान बौद्ध धर्म का व्यापक प्रचार प्रसार हो चुका था। चीनी यात्री फाह्यान खोतान में बौद्ध धर्म के प्रचार का सुंदर विवरण प्रस्तुत करता है। वह हमें बताता है कि यहाँ के नागरिकों ने बौद्ध धर्म स्वीकार कर लिया था तथा महायान भिक्षुओं की संख्या अधिक थी। प्रत्येक नागरिक अपने घर के सामने एक छोटा पैगोडा बनाता था, जिसमें सबसे छोटा लगभग 20 फीट का होता था। गोमती विहार बौद्ध शिक्षा का प्रमुख केंद्र था, जहां 3000 भिक्षुक निवास करते थे। ये सब महायानी थे। उस समय खोतान में चौदह विहार थे। प्रतिवर्ष भारतीय रथ यात्राओं के सम्मान वहां की प्रतिमाओं का जुलूस निकाला जाता था। इसमें एक सजे हुए रथ के ऊपर बुद्ध की प्रतिमा, विशाल प्रतिमा रखी जाती थी और उसके दोनों ओर बोधिसत्वों की मूर्तियां स्थापित की जाती थी। उनको लेकर भिक्षु दल गाजे गाते बजाते निकलते थे। जब प्रतिमा नगर द्वार से सौ कदम दूर रह जाती तो राजा अपना मुकुट उतारकर नंगे पैर उसके पास जाता, भूमि पर अपना मस्तक टेकता, उस पर फूल चढ़ाता तथा सुगंधित द्रव्य जलाता था। खोतान के गौतमी गोमती विहार में अनेक योग्य भारतीय विद्वान रहते थे। फाह्यान खोतान में राजा के नए विहार का उल्लेख करता है, जिसका निर्माण तीन पीढ़ी के राजाओं ने 80 वर्षों में कराया था। इसकी ऊंचाई 250 फीट थी तथा इसे स्वर्ण और रजत द्वारा आलंकारिक ढंग से सजाया गया था। इस प्रकार फाह्यान के विवरण से यह स्पष्ट हो जाता है कि खोतान में राजा तथा प्रजा दोनों ही निष्ठावान बौद्ध थे। यहाँ के विहार शिक्षा के प्रख्यात केंद्र थे। भारत से चीन जाने वाले तत्कालीन बौद्ध विद्वानों के विवरण से पता चलता है कि खोतान के विहारों में संस्कृत बौद्ध ग्रंथों की कुछ ऐसी दुर्लभ पांडुलिपियां सुरक्षित थी जो भारत भारत में अप्राप्य थी। 433 ईस्वी में धर्मक्षेप नामक बौद्ध विद्वान चीन से महापरिनिर्वाण सूत्र की पांडुलिपि की खोज में खोतान आया था। खोतान से प्राप्त पांडुलिपियों, मूर्तियों तथा चित्रकारियों से यह स्पष्ट हो जाता है कि आठवीं शताब्दी तक यहाँ भारतीय बौद्ध संस्कृति व्याप्त थी। गुप्तकाल में यह विकास की चोटी पर थी। यहीं से शानशान होती हुई भारतीय सभ्यता चीन की सीमा तक फैली। मध्य एशिया के उत्तर में स्थित कूची खोतान के समान ही बौद्ध सभ्यता का प्रमुख केंद्र था। वहाँ बौद्ध धर्म का प्रचार अत्यंत प्राचीन काल में ही हो चुका था। कूची के प्राचीन नरेश सुवर्ण पुष्प, हरि पुष्प, हरदेव, स्वर्णदेव जैसे भारतीय नाम धारण करते थे। राजा तथा प्रजा दोनों ही बौद्ध धर्म के कट्टर अनुयायी थे। चीनी साक्ष्यों से पता चलता है कि चतुर्थ शताब्दी के प्रारंभ में यहाँ के स्तूपों तथा मंदिरों की संख्या दस हजार के लगभग थी। यहाँ के विहारों में संस्कृत की शिक्षा दी जाती थी। भारतीय संगीत तथा चिकित्सा का भी वहाँ के निवासियों को ज्ञान था। संभव है कुछ भारतीय परिवार कूची में जाकर बस गए हों तथा वहाँ के स्थानीय लोगों के साथ अपने वैवाहिक संबंध भी स्थापित कर लिए हों। इस प्रकार का एक उदाहरण भारतीय विद्वान कुमारायण का है। वे अपनी प्रतिभा के बल पर वहाँ के राजा के गुरु बन गए। कूची रहते हुए उन्होंने जीवा नामक कन्या से अपना विवाह कर लिया। इन दोनों से कुमार जीव का जन्म हुआ, जिन्होंने अपनी विद्वता से भारत, मध्य एशिया तथा चीन में समान यश अर्जित किया। खोतान तथा कूची के अलावा करसहर तथा बजकली भी मध्य एशिया में बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के महत्वपूर्ण केंद्र थे। इन सभी स्थानों में भारतीय धर्म, साहित्य, कला आदि का व्यापक रूप से प्रचार प्रसार हुआ। तो इस वीडियो में हमने भारत का विदेशों के साथ संबंध पढ़ा और ये सबको पता है कि भाई जो बौद्ध धर्म है उसका प्रचार प्रसार भी काफ़ी विस्तार, काफ़ी विस्तृत तौर पर हुआ था। तो हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।